जय हिंद स्टूडेंट। देखिए फिक्स्ड प्रीपोजिशन से आपके एग्जाम में सभी शिफ्ट में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इसलिए हम यहाँ पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट फिक्स्ड प्रीपोजिशन करीब करीब 20-22 ऐसे कराएंगे जो कि बहुत बार आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं और यही रिपीट किए जा रहे हैं, ठीक है। तो लास्ट तक देखिएगा इस फिक्स्ड प्रीपोजिशन की सीरीज को, इस वीडियो को, और उसके बाद ही आप जाइएगा एग्जाम सेंटर में, ठीक है। तो जितने बच्चों को अभी एग्जाम देना है वो बिल्कुल ध्यान से देखें इसको। आइए यहाँ पर हम आपको देते हैं, जैसे कि पहला क्वेश्चन आपके सामने है, always act, always act dash the advice of your elders. बताइए इसमें क्या होगा। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से बार बार क्वेश्चन कर रहा है और आप सभी के डिमांड पर ही हम इस वीडियो को लाए हैं। आपने कहा कि सर फिक्स्ड प्रीपोजिशन करा दीजिए, बार बार पूछ रहा है। तो एक बात याद रखिएगा, एक्ट के साथ अपान का प्रयोग होता है ना, एक्ट अपान, एक्ट अपान का मतलब होता है सहमत होना। एक्ट के साथ किसका प्रयोग होता है? अपान का। अगर एक्ट दिखेगा आपके एग्जाम में तो अपान पे उसमें फिल इन द ब्लैंक में करेंगे, ठीक है, act upon. You must adapt yourself dash new situations to succeed in life. क्या होगा इसमें? एडाप्ट लिखा हुआ है ना, तो एडाप्ट के साथ टू का प्रयोग करते हैं। आप अपने को किसी के अनुसार ढाल लेना, एडाप्ट मतलब, ठीक है। तो एडाप्ट के साथ किसका प्रयोग होता है? टू का, ऑप्शन बी सही होगा। देखते जाइए, समझते जाइए, जहाँ समझाने लायक होगा मैं समझाऊंगा। कई बार होता है कि एक ही शब्द के साथ दो दो प्रीपोजिशन लगते हैं, है ना, तो कब क्या लगता है मैं बताऊंगा। अगला है I am accustomed dash eating fruit. तो ये आपको पता है एकस्टम टू लगता है ना, ऑप्शन बी सही होगा। अगला है I am aware, aware के साथ हमेशा ऑफ लगता है, याद रखेंगे, अवेयर के साथ हमेशा ऑफ लगता है। I am aware of this fact, मतलब कि अवेयर मतलब होता है जागरूक। I am aware of this fact, aware के साथ ऑफ लगता है, बीवेयर के साथ ऑफ लगता है। आपने देखा होगा कभी-कभी किसी के घर जाते होंगे तो लिखा होता है बीवेयर ऑफ डॉग, है ना, कुत्तों से सावधान, तो बीवेयर के साथ ऑफ लगता है। कहाँ पे ऑफ है? ये वाला। अच्छा, ऑफ में ये भी ध्यान देना है, कई बार जैसे आपको ना ऑप्शन में डबल एफ वाला ऑफ दे देता है, ये वाला, तो ये गलत हो गया, ये नहीं कहीं लगता है, ये वाला सिंगल एफ वाला, ठीक है। तो beware of, beware of, aware of, याद रहेगा, ठीक है। अब बीवेयर ऑफ, ऑफ वाइल्ड डॉग्स, ठीक है, जंगली कुत्तों से सावधान। अगला है हिज सन इज ब्लाइंड। अब देखिए दो बात हो गई, अब ब्लाइंड के साथ, ब्लाइंड के साथ इन भी लगता है और ब्लाइंड के साथ टू भी लगता है। ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में ज़्यादा पूछ रहा है, जो कि कंफ्यूजन है। हिज सन इज ब्लाइंड, ठीक है, अब देखिए इसमें कब इन लगेगा, कब इन लगेगा और कब टू लगेगा, ये दोनों सिचुएशन आपको समझनी है। यहाँ पर देखिए दूसरा जो क्वेश्चन है वो है we should not be blind. अब देखिए यहाँ पर भी ब्लाइंड के बाद प्रीपोजिशन डालना है और यहाँ पर, लेकिन ऊपर वाले में इसमें इन प्रयोग होगा और इसमें टू का प्रयोग होगा। सर कैसे याद करेंगे? देखिए जब अंधा होने की बात की जाएगी, है ना, तब इन का प्रयोग करेंगे। अंधा होने की बात की जाएगी तो किसका प्रयोग करेंगे? ब्लाइंड इन। लेकिन, लेकिन अनदेखा करने की बात होगी तो ब्लाइंड टू। अंधा का मतलब आंख से अंधा है, जैसे कि देख सकते हैं his son is blind in right eye and needs major surgery. वो एक्चुअल में अंधा है अपनी दाहिनी आंख से और उसको मेजर सर्जरी की ज़रूरत है, तो यहाँ पर इन लगेगा। We should not be blind the fault of our children. हमें, हमें अपने चिल्ड्रेन के गलतियों को अनदेखा नहीं करना चाहिए, तो इस सेंस में है ब्लाइंड, समझ रहे हैं? तो इसमें टू लगेगा, इसमें क्या लगेगा? टू लगेगा। लेकिन अगर अंधा एक्चुअल में अंधा होगा तो इन लगेगा। याद रहेगा डियर स्टूडेंट, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ हो सकता है कि आपकी शिफ्ट में पूछे, याद रखिएगा। Your speech has no bearing. अब देखिए बियरिंग के साथ क्या लगता है? बियरिंग ऑन, बियरिंग ऑन याद रखेंगे, है ना। अच्छा बियर विद भी होता है, बियर विद भी होता है, लेकिन बियर विद का मतलब होता है बर्दाश्त करना, लेकिन यहाँ पर बियर ऑन, आपका जो स्पीच है उसका इस मुद्दे से कोई भी लेना देना नहीं है। बियर ऑन मतलब कंफर्म करना, कोई भी चीज़ किसी से संबंधित होना, तो क्या हो जाएगा? बियर ऑन, ऑप्शन ए सही होगा, ठीक है, बियरिंग ऑन। अगला, अगला बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिस थोड़ा सा कर लीजिए। I believe, I believe बहुत बहुत ईजी है। क्या होता है? I believe in, I believe in, I believe in him because he is honest. मैं उस पर भरोसा करता हूं क्योंकि वह क्या है? ईमानदार है, ठीक है। बिलीव इन बहुत आसान है, बिलीव इन तो आपको पता है, ठीक है। आगे बताइए, देखिए ही कंपेंसेटेड, कंपेंसेटेड का मतलब होता है भरपाई करना, तो कंपेंसेटेड के साथ फार लगता है, जैसे पे फार, कोई चीज़ होता है ना जैसे किसी को पैसे पे करते हैं तो हम देखते हैं ना पे फार, तो उसी वही चीज़ है। पे मतलब क्या होता है? भरपाई करना, पे करना, तो कंपनसेटेड मतलब, अ, भी भरपाई करना होता है, तो इसके साथ फार लगता है। पे, पे अगर आ गया, पी ए वाई, पे मतलब अदा करना या भरपाई करना, उसके साथ भी फार लगता है। तो जो भी, अ, इस प्रकार के सेंटेंस है जिसका मतलब भरपाई होता है देना, उससे ज़्यादातर फार लगता है। ही is cured. अब देखिए दो बात यहाँ पर फिर आपको आ गई, जैसे ब्लाइंड के साथ, ठीक है, तो अब देखिए क्योर के साथ, क्योर के साथ कभी फार लगता है, ठीक है, और कभी क्योर के साथ ऑफ लगता है।
तो कब फार लगेगा? देखिए, जब क्योर नाउन होगा, जब क्योर नाउन की तरह काम करेगा तब फार लगेगा, लेकिन जब क्योर वर्ब की तरह काम करेगा तो ऑफ लगेगा। जैसे he is cured, he is cured, तो यहाँ पर वर्ब है ना, क्योंकि वर्ब का ही तो थर्ड फॉर्म होता है, तो ही is cured, तो यहाँ पर क्या लगेगा, ये यहाँ पर वर्ब है तो ऑफ लगेगा। He is cured, he is cured of, ठीक। जब वर्ब रहेगा तो ऑफ लगेगा, और जब यहाँ पर क्या है, नो केयर, यहाँ पर क्या है, नो केयर, यहाँ पर नाउन है ना, तो यहाँ पर फार लगेगा, ठीक है। He is, there is no cured for AIDS yet, याद आया, याद रहेगा ना। चलिए, नाउन रहेगा तो फार लगेगा और वर्ब रहेगा तो आप, आप लगेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सीरीज है, थोड़ी सी आप बस थोड़ा सा और कुछ बचा है, ये देख लीजिए। He will complete, he will complete with me dash the first position in his college. अब देखिए पोजीशन के सेंस में कंप्लीट के साथ कंप्लीट यदि किसी व्यक्ति से कंपीट करता है, ठीक है, कंपीट क्या कर रहा है, he will compete लिखा हुआ है ना, he will compete with me. तो देखिए यहाँ पर भी दो बातें होती है, कंपीट के साथ विद लगता है और कंपीट के साथ फार भी लगता है, लेकिन किसी आदमी के साथ कंपीट करेगा, किसी आदमी के साथ कंपीट करेगा तो विद लगेगा। जैसे he is compete with me, क्योंकि मी क्या है, कोई आदमी है, तो कंपीट के साथ क्या लगा यहाँ पर, देखिए यहाँ पर विद लगा। आगे the first position, अब पोजीशन के लिए कंपीट कर रहा है तो किसी चीज़ के लिए, किसी पोस्ट के लिए अगर आप कंपीट करेंगे तो फार लगेगा, ऑप्शन डी। नहीं समझे, कंपीट विद ऐसे लिख लीजिए, compete with a person and for a position, compete with a person for a position. किसी व्यक्ति से कंपीट करेगा तो विद लगेगा और किसी पोजीशन या किसी चीज़ के लिए करेगा तो फार लगेगा, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं, ये वाला बताइए, I confirm. अब देखिए यहाँ पर कंफर्म वो वाला नहीं है कि मैं तुम्हें मारूँगा, मैं कंफर्म बता रहा हूँ, तो confirm C F I R M होता है ना, तो कंफर्म का मतलब सुनिश्चित करना होता है, लेकिन ये जो कंफर्म है इसका एग्री होता है, इसका मतलब क्या होता है, सहमत होना। I confirm, spelling देखिएगा एफ ओ आर एम है, एफ आई आर एम वाला नहीं है, एफ ओ आर एम का कन्फर्म, कन्फर्म का मतलब होता है एग्री करना, तो एग्री टू और या कंफर्म टू, जो भी इस प्रकार के शब्द होते हैं उसके साथ टू लगता है, ऑप्शन बी सही होगा। The child was cling, clinging, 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 देखिए क्लिंगिंग का मतलब होता है चिपकना, तो चाइल्ड वाज क्लिंगिंग, माँ के साथ क्या करता है, हर, हर मदर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको लगेगा कि, अ, विद होना चाहिए, लेकिन क्लिंगिंग के साथ टू का प्रयोग करते हैं, है ना, ऑप्शन डी सही होगा। बच्चा जो है माँ से चिपकता है ना, माँ से, माँ के साथ, तो क्लिंकिंग, क्लिंकिंग मतलब चिपकना होता है, क्लिंगिंग। अगला है you must comply, you must comply, comply का भी मतलब सहमत होता है, तो कंप्लाई विद।
Comply with, you must comply with, सही है। आगे बढ़ लें, चलिए अगला बताइए। बस बस खत्म होने वाला है, बिल्कुल घबराइए मत, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ना, पूछ सकता है एग्जाम में, क्योंकि पूछ भी रहा है। The accused was condemned, बताइए कंडेम्ड का मतलब, कंडेम्ड के साथ हमेशा ऑफ लगता है, याद रखेंगे, ऑप्शन बी ना, condemned with death, sorry condemned of death, of हमेशा लगता है इसके साथ, याद रहेगा। अच्छा सॉरी, कंडेम्ड के साथ टू लगता है, सॉरी कंडेम्ड के साथ टू लगता है, ठीक है। The accused was condemned to death, to death आप सुनते हैं ना, hang to death, to death, death एक तो होता है हैंग, हैंग अनटिल डेथ, मतलब जब तक मृत्यु नहीं हो जाती है तब तक लटकाए रहो उसको, जज साहब कहते हैं ना। और एक होता है हैंग टू डेथ, तो वही होता है टू डेथ, यानी condemned to death, option A सही होगा। अच्छा एक बहुत इंपॉर्टेंट जिसको मैं बार बार बताता हूँ, कंग्रेचुलेसन के साथ हमेशा क्या लगता है, ऑन लगता है, कंग्रेचुलेसन ऑन। जैसे आपको लगेगा कि कंग्रेचुलेसन फॉर his success, उसकी सफलता के लिए फार प्रयोग करते हैं, तो नहीं, फार नहीं, ऑन, हमेशा ऑन। कंग्रेचुलेसन के साथ क्या करेंगे, हमेशा ऑन का प्रयोग करेंगे। कंग्रेचुलेसन ऑन your birthday बोलते नहीं हैं हम लोग। चलिए अगला है, my sister is always confident, my sister is always confident of, क्या होगा, कॉन्फिडेंट ऑफ, याद रहेगा option B, my sister is always confident of, क्या होगा, ऑफ, ऑफ और सक्सेस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं, बस दो तीन ठो और बचा है एकदम, बस बस ये लास्ट है, देखिए लास्ट है, रुक जाइए रुक जाइए, इसको देख के जाइए। चार्ज पूछता है भाई साहब, चार्ज के साथ क्या लगेगा, चार्ज के साथ क्या लगेगा, चार्ज के साथ भी दो समस्या है, चार्ज के साथ भी विद भी लगता है और ऑफ भी लगता है, लेकिन जब वर्ब रहेगा तो विद लगेगा और जब नाउन रहेगा तो ऑफ लगेगा। तो पहला वाला जो ऑप्शन है उसमें क्या लगेगा, ऑफ लगेगा। क्यों? क्योंकि ये जो चार्ज है वो नाउन है, क्योंकि ये सब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट या तो नाउन होगा या तो प्रोनाउन होगा, तो ये नाउन है चार्ज, तो जब ये चार्ज नाउन होगा तो इसके साथ ऑफ लगेगा, ठीक है। Charge of murder was formed against him, लेकिन यहाँ पर देखिए he was charged, यहाँ पर क्या है, ये पैसिव वॉइस में दिया हुआ है, तो चार्ज्ड यहाँ पर थर्ड फॉर्म दिया तो वर्ब का ही तो थर्ड फॉर्म होगा। तो जब ये वर्ब रहेगा, जब ये वर्ब रहेगा तो क्या लगेगा, विद लगेगा ना। He was charged with the murder of his neighbour, ठीक है। याद आए, देखिए जब वर्ब रहेगा तो विद लगेगा और जब नाउन रहेगा तो ऑफ लगेगा। बात समझ में आई? आगे बढ़ते हैं। माई एडवोकेट कांट कोप, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए कोप बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ जाएगा तो आप मेरा दोष मत दीजिएगा। कोप विद हमेशा याद रखेंगे। कोप विद, कोप विद का मतलब होता है मैनेज करना, मैनेज करना, कोप विद। ये वाला लास्ट है। Every Indian should contribute कंट्रीब्यूट के साथ to, contribution to society, contribute, contribute, contribute the success of his of Indian economy, contribute to, याद रखेंगे हमेशा कंट्रीब्यूट टू, ठीक है। कंट्रीब्यूट टू का मतलब योगदान करना होता है। So there is no any type of doubt in your mind, so it is very very important. ये जो मैंने आपको कराया बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपको अभी आज नहीं एग्जाम देना होगा, आने वाले दिनों में देना होगा, तो आप इस वीडियो को एक दो बार और देख लीजिएगा, ठीक है। और किसी भी शब्द को लेकर के इसमें डाउट होगा तो आप दोबारा कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, है ना। और अगर आपको वाई ग्रुप का एग्जाम देना है तो ये वाला Sudheer Pandey ब्लॉग वाला चैनल सब्सक्राइब कीजिए और रागा का ये जितने नौ दस मॉक टेस्ट हैं सभी को आप सॉल्व कर जाइए, वहाँ से बहुत कुछ आपको सीखने को मिला, क्वेश्चंस फंस रहे हैं तो जाइए, जिनका एग्जाम है आने वाले शिफ्ट में उनके लिए बेस्ट ऑफ लक। जाइए, झंडे गाड़ के आइए, जीत कर दिखाना है उन्हें जो आपके हारने का इंतजार कर रहे हैं। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय हिंद, वंदे मातरम। Bye bye, take care.